नमस्कार दोस्तों, जैसा कि आप मेरे कंप्यूटर पर देख पा रहे हैं कि मैंने एक पीडीएफ डाउनलोड की है और ये पीडीएफ जो है एक नई योजना है, Yamuna Expressway विकास प्राधिकरण की तरफ से आई है। और ये जो पहले मैंने एक डाली थी उससे थोड़ी सी अलग है। ये बेसिकली योजना उनके लिए है जो लोग बिजनेस क्लास हैं, जो लोग बिजनेस करना चाहते हैं, खासकर खिलौना से जुड़ा। आप लोगों को बता दें कि भारत सरकार ने अभी हाल ही में टॉयकैथॉन शुरू किया है। मकसद है कि खिलौना उद्योग को भारत में बड़ी तेज़ी से उभारना, क्योंकि अभी तक क्या होता था, चाइना के जो खिलौने होते थे वो यहाँ इंडिया में सप्लाई होते थे। तो कहीं ना कहीं एक मकसद है कि उन खिलौनों को आयात पे रोक लगाई जाए और भारत के द्वारा तैयार जो खिलौने हैं उनको एक संरक्षण दिया जाए ताकि वो अच्छे से उत्पादित हो सकें और साथ ही साथ इंडिया के अलावा बाहर भी जा सकें। तो सरकार ने खिलौना उद्योग को बढ़ावा देने के लिए ये योजना शुरू की है। यहाँ पर जो लोग भी खिलौने से जुड़ा व्यापार करना चाहते हैं, जो लोग फैक्ट्री लगाना चाहते हैं, उनको बहुत कम रेट पर ज़मीन दी जा रही है। तो चलिए देख लेते हैं शॉर्ट में फटाफट। A great industrial space where life meets to quality, ठीक है, ये इनका जो है टैग है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं invites application for allotments of plots in toy park sector 33, handicraft handloom park and furniture park sector 29 में, और general industry and MSME plots sector 32 and 33। तो ये चार योजनाएं मतलब इनकी हैं अलग अलग सेक्टर पे, 33 में है, 29 में है और 32 और 33। तो ये जो योजना है ये जिसमें निकलने जा रही है ये सेक्टर 33 में है, ठीक। तो ये क्लियर हो गया, ये योजना सेक्टर 33 में है। चलते हैं आगे। तो यहाँ पर देखिए इन्होंने बताया है Yamuna expressway industrial development authority का जो ब्राउज़र है वही एप्लीकेशन के रूप में इस्तेमाल होगा। तो डेट ऑफ ओपनिंग थी इसकी 24 फरवरी 2021 को इसको फॉर्म जो है खोल दिए गए थे, आवेदन खोल दिए गए थे 24 फरवरी 2021 को, आप यहाँ देख पा रहे हैं। और डेट ऑफ क्लोजिंग थी 20 मार्च 2021 और इसका जो ड्रा होना है वो 15 अप्रैल को होना है। तो आपको बता दें कि 20 मार्च इसकी लास्ट डेट थी, लेकिन लोगों को जानकारी नहीं हो पाई थी, इस वजह से अभी इस योजना की डेट बढ़ा दी गई है। अब इसमें अप्लाई करने के लिए आपको 25 मार्च तक का समय मिलेगा, यानी 5 दिन है आपके पास। अब बात कर लेते हैं कि कौन लोग एलिजिबल है, इसमें भर सकते हैं फॉर्म, जिनको माना गया eligible. Who is eligible to apply में बता दिया है कि टॉय पार्क में वो लोग अप्लाई करेंगे जो टॉय मैन्युफैक्चरिंग से जुड़े लोग हैं। और यहाँ पर ध्यान रखने वाली बात है कि आप लोगों को जीएसटी का अपना ब्यौरा देना पड़ेगा, जो आप जीएसटी फाइल करते हैं उसका ब्यौरा देना पड़ेगा इस योजना में आवेदन करने के लिए। और इसके अलावा हैंडीक्राफ्ट में अगर ओडीओपी के तहत भी स्टार्टअप शुरू कर रहे हैं कोई किसी तरह का, तो भी लोग आप अप्लाई हो सकते हैं, लेकिन सबके लिए जीएसटी मस्ट है।
तो ओवरऑल ये प्लानिंग जो है दोस्तों पूरी तरह से बिजनेस क्लास के लिए है, जो लोग इंडस्ट्री में लगे हुए हैं पुराने उनके लिए है, जनरल में भी हैं, लेकिन सबके लिए मस्ट है कि रजिस्ट्रेशन उसका होना चाहिए। अगर आप स्टार्टअप खोल रहे हैं तो भी आपका स्टार्टअप का जो MSME का रजिस्ट्रेशन होता है उसमें होना चाहिए, उसका सर्टिफिकेट लगाना पड़ेगा आपको। ये आम लोगों के लिए नहीं है, ये बिजनेस क्लास के लिए योजना है। आप जान लेते हैं इसमें क्या ज़मीन का ब्यौरा क्या है, चलिए देख लेते हैं। दोस्तों ये जो ब्राउज़र है ये मैं आपको दे देता हूँ अपने टेलीग्राम चैनल में, आप देख लीजिएगा हमारे, वहाँ पर ये पूरा ब्राउज़र का PDF मिल जाएगा, तो इत्मीनान से पढ़ सकते हैं इसको, क्योंकि टाइम भी कम है। अब मैं इसका रेट देख लेता हूँ। देखिए यहाँ पर उन्होंने इसका ब्यौरा दे दिया है। डेट ऑफ ओपनिंग बता दिया था 24 फरवरी 2021 को, जो कि चालू हो चुकी है, और डेट ऑफ क्लोजर जो था वो 20 मार्च था, जो कि अब 25 मार्च हो गया है। इसके अलावा कॉन्टैक्ट पर्सन, अगर आपको कोई डाउट है, कोई सवाल है, पूछना है तो आप मिस्टर आलोकनाथ से पूछ सकते हैं, या assistant general manager industry, mobile number भी यहाँ पर इनका दिया गया है, तो आप सीधे इनसे बात कर सकते हैं। ये अथॉरिटी के ऑफिस में जाकर मिल सकते हैं और इनसे अपनी क्वेरी पूछ सकता समाधान कर सकते हैं। अलॉटमेंट का जो मेथड होगा वो थ्रू ड्रा होगा, प्लॉट्स के थ्रू, और जो कि 15 अप्रैल को पड़ेगा। लॉटरी डाली जाएगी, उसका एक लॉटरी निकाली जाएगी, अगर आपका प्लॉट निकलता है तो आपको दिया जाएगा। Availability of scheme brochure download from authorities and website, मतलब ये इन्होंने बता दिया कि अगर आपको इसका ब्राउचर चाहिए तो आप जो है वेबसाइट के थ्रू भी डाउनलोड कर सकते हैं। एलिजिबल एंटिटीज यहाँ पर देख लीजिएगा इत्मीनान से कौन कौन सी फर्में इसमें मानी जाएंगी। प्रोप्राइटरशिप फर्म होगी, रजिस्टर्ड पार्टनरशिप फर्म होगी, रजिस्टर्ड ट्रस्ट होगा, रजिस्टर्ड सोसाइटी होगी, प्राइवेट लिमिटेड कंपनी भी अप्लाई कर सकती है, पब्लिक लिमिटेड कंपनी हो सकती है, public sector undertaking, government and semi government undertaking department. तो ये यहाँ पर एलिजिबिलिटी जरूर देखिएगा कौन कौन सी में इसमें आप देख सकते हैं, आ सकते हैं। इसके अलावा और भी शर्तें हैं तो ये देख लीजिएगा आप लोग। अब हम बढ़ेंगे आगे तो purchase cost of the scheme brochure free of cost है, इसमें कोई पैसा नहीं देना आपको। ये आप ऐसे डाउनलोड कर लीजिएगा, जो मैं भेज रहा हूँ इसको भी ले सकते हैं। और प्रोसेसिंग फीस यहाँ पर देख लीजिएगा कि 15,000 रुपये जो है non refundable non adjustable processing fees for ₹15,000 है, plus applicable GST shall be deposited through the online portal और YEIDA RTGS NFT in following bank. ये डिटेल दिया बैंक का, यहाँ पर आप इसको RTGS कर सकते हैं। और ये प्रोसेसिंग फीस जो होगी आपकी 15,000 रुपये, ये आपकी नॉन रिफंडेबल, ध्यान रखिएगा, नॉन एडजस्टेबल, कहीं पे भी एडजस्ट नहीं होगी, 15,000 रुपये आपको खर्च करने हैं। Registration money for allotment of plot, यहाँ पर रजिस्ट्रेशन मनी कितनी लगनी है तो बता दें कि 10% आपको यहाँ बताया है कि एडजस्टेबल यहाँ पर जो है adjustable refundable amount equal to 10% total premium of the plot for which applicable is being submitted, the amount shall be deposit through the online portal of YEIDA RTGS NEFT in the following bank. HDFC का बैंक का डिटेल अभी नीचे और साफ दे देंगे। तो यहाँ पर देना है 10% आपको पहले रजिस्ट्रेशन में, बाकी का जो परसेंट है वो आपको किस्तों में देना है। Allotment money 30% of total premium cost of the plot after adjusting registration money within 60 days। 30% आपको विद इन 60 डेज में देना है। Of issues of the allotment letter, जैसे ही आपको अलॉटमेंट लेटर इशू हो जाता है, applicant would have an options to pay full and final payment of the total premium of plot within 60 days from the issue of allotment letter. In such a case 2% rebate will be given on the total premium of the plot. अगर आप 60 दिन के अंदर पूरा पैसा देंगे तो आपको 2% की रिबेट मिल जाएगी जितना भी अमाउंट बचा था उसमें। अब यहाँ पर देख सकते हैं 11वां पॉइंट बताया, payment of instalment for the allotted plot. The payment of 70% premium shall be made in 10 equal half yearly installments। ठीक है, 70% जो आप 30% तो ले लेंगे तुरंत 30 दिन के अंदर, उसके बाद जो 70% आपका अमाउंट बचेगा उसका 10 मतलब इक्वल डिवाइड कर देंगे 10, उसमें कैटेगरी में 10 किस्तें बांध देंगे एक तरह से, जो कि 8.5% का इसमें इंटरेस्ट रेट होगा, तो उस हिसाब से देना है। और मैं तो कहूँगा दोस्तों सबसे अच्छा है कि आप बैंक से लोन करके इनको पूरा दे दीजिए और बैंक से लोन चलता रहेगा। Processing fees for the mortgage permission 5,000 रुपये प्लस एप्लीकेबल जीएसटी है। इन्होंने यहाँ पे कह दिया है कि प्रोसेसिंग फीस 5,000 रुपये है फॉर मॉर्टेज परमिशन। अगर आप इसको लोन के लिए करते हैं तो 5,000 रुपये आपको बतौर प्रोसेसिंग फीस खर्च करनी है और आपको लोन मिल जाएगा इस पर। ट्रांसफर चार्जेस है 5% of the prevailing premium amount of the plot along with the application of transfer of the plot plus applicable GST। इसी तरह पीरियड ऑफ लाइसेंस वगैरह की डिटेल है, ये सब देखिएगा आप लोग। तो दोस्तों अभी एक बार हम ये बता दें कि रेट क्या है यहाँ का जमीन का, इसको बहुत जरूरी समझ लीजिए। रेट ऑफ अलॉटमेंट की बात करें तो यहाँ पर अप टू 4000 स्क्वायर मीटर में आपको 6670 रुपए पर स्क्वायर फीट मीटर का रेट दे रहे हैं। इसी तरह अगर 4000 से 8000 पे जाते हैं तो आपका 5680 हो गया। 8000 से 2000 स्क्वायर मीटर लेंगे तो 4810। जितना बड़ा प्लॉट लेंगे, जितनी ज्यादा जमीन लेंगे, वो रेट ऑफ जो इसका फिक्स नहीं है वो बदल जाएगा। अब देखिए 8000 स्क्वायर मीटर से अगर ज्यादा की जमीन ले रहे हैं तो आपको 4050 रुपए पर स्क्वायर मीटर का रेट देना है। तो यहाँ पर इस चीज को देख लीजिएगा। यहाँ पर देखो ये जो टॉय पार्क में इन्होंने बताया है सेक्टर 33 में जो टॉय पार्क बना रहे हैं, यहाँ पर टोटल जो प्लॉट है दोस्तों, नंबर ऑफ प्लॉट 24 है। 1000 वर्ग मीटर के प्लॉट 8 हैं, 1800 वर्ग मीटर के 5 हैं, 1952 के 3 हैं और 3000 वर्ग मीटर के 8 प्लॉट हैं। तो टोटल नंबर ऑफ प्लॉट हुए 24। इसमें से 80% रिजर्व है फॉर जो रिस्पेक्टिव कैटेगरी बताई थी टॉय पार्क के लिए, तो 18 प्लॉट तो जाएंगे टॉय पार्क के लिए, स्पेशली टॉय का जो काम करना चाहते हैं मैन्युफैक्चरर उनको दिए जाएंगे। इसके अलावा 20% में जो बचेंगे वो अलग अलग कैटेगरी में दिए जाएंगे। रजिस्ट्रेशन अमाउंट की बात करें, मान लीजिए 1000 के प्लॉट के लिए आप रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं, फॉर्म भर रहे हैं, तो आपको 6,67,000 रुपये देने हैं, ये आपका रजिस्ट्रेशन अमाउंट है। और इसी तरह से 1800 स्क्वायर फीट के लिए आप 1800 वर्ग मीटर के लिए आपका 12,00,600 और 1952 का जो प्लॉट है वो है 13,01,984। 3000 वर्ग मीटर का प्लॉट जो है वो आपको तकरीबन 20 लाख रुपए बतौर रजिस्ट्रेशन जमा करने पड़ेगी। ये सारे के सारे प्लॉट जो है 4000 से नीचे हैं, इसलिए यहाँ पर जो रेट लगाया है वो 6670 रुपये पर स्क्वायर मीटर का लगा दिया है, कॉमन रेट है। अच्छा, दूसरा ये नंबर है हैंडीक्राफ्ट्स और ODOP handloom furniture manufacturing park sector 29 में, यहाँ पर भी ये प्लॉट निकाले हैं। तो यहाँ पर भी आप देख सकते हैं, यहाँ पर 450 स्क्वायर मीटर का भी प्लॉट है देखिए। तो ये प्लॉट जो है टोटल नंबर 20 है, 450 स्क्वायर मीटर के प्लॉट मिल रहे हैं 20। यहाँ पर देख सकते हैं 80% जो है रिजर्व प्रोस्पेक्टस में जाएंगे तो 16 आरक्षित हो गए, बचे 4 प्लाट। तो यहाँ पर भी आप देख सकते हैं रेट वही है 6670 रुपये पर वर्ग मीटर के हिसाब से, तो इसको आप देख सकते हैं। फिर ये जो जनरल इंडस्ट्री MSME के लिए है, सेक्टर 32 एंड 33 में कॉमन जो बचे हुए प्लॉट हैं उनको भी देख लीजिएगा। इसमें 300 से लेके 1800 वर्ग मीटर तक के प्लॉट हैं और टोटल नंबर ऑफ प्लॉट 296 है, ठीक है। और यहाँ पर 237 आरक्षित है, 59 प्लॉट जो है अदर कैटेगरी के लिए। तो आप इसको इत्मीनान से पढ़िए और ब्राउज़र आप जो है टेलीग्राम चैनल से ले सकते हैं, वहाँ मैं डाल दे रहा हूँ। ध्यान रखिए कि ये जो योजना है दोस्तों ये टोटली बिजनेस क्लास के लिए है और इसका जो लास्ट डेट है फॉर्म भरने का अब 25 मार्च हो गया है, तो 5 दिन बचे हैं आपके पास। तो जो भी साथी इसको भरना चाह रहे हैं तो यहाँ से एक सूचना ले लें हमसे। केवल मैं एक थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ कि ऐसी योजना चल रही है और इस योजना से जुड़ी सारे फैक्ट्स पढ़ने के लिए आपको ये ब्राउज़र पूरे अच्छे से पढ़ना पड़ेगा। हमारे पास वीडियो में समय भी बहुत कम होता है और ये काफ़ी बड़ी PDF है, तकरीबन 48 पेज की ये PDF है। तो यहाँ पर बहुत सारी सेवा शर्तें दी गई, सबको आपको पढ़ना है, कौन सा सर्टिफिकेट लगाना है, क्योंकि जीएसटी तो मैंने एक बताया, हो सकता और भी कुछ मांगा हो, तो इसको पूरा पढ़िएगा इत्मीनान से। 48 पेज का है ये, तो देख लीजिएगा। और अगर ये वीडियो आपको पसंद है तो अच्छी बात है, और कोशिश करिए कि इसको शेयर कर दें ताकि जो भी ये वायरल रहेगा तो कई लोग जो इस तरह का खिलौना उद्योग से जुड़े लोग हैं उनके पास पहुंच जाएगा, तो उनके काम का है। और हो सकता है कि सबके लिए ना भी हो ये काम का, लेकिन मेरा काम है कि सूचना दे दें आपको, एक सूचना के तौर पर मैंने ये वीडियो बनाया है। नमस्कार, धन्यवाद।